केंद्री मंची रवनीत सिंग बिट्टू की कॉंग्रेस सांसज राहूल गांधी पर बयान बाजी करना भारी पड़ गया है बिट्टू के राहूल गांधी को आतंगवादी कहने के बाद उनके खलाफ विरोध प्रदर्शन तेज हो गया है कॉंग्रेस इस बयान से आग बबूला है और आज दिल्ली से लेकर हैदरबाद तक विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं कॉंग्रेस कारिकरता उन्हें कई जगा रवनीत सिंग बिट्टू के पुतलेफू के साथ ही दिल्ली बीजेपी आफिस के सामने भी प्रदर्शन किया इसमें यूद कॉंग्रेस के कारिकरता बड़ी संख्या में शामिल हुए बतारे कि केंद्री मंत्री बिट्टू ने राहुल गांदी के अमेरिका में दिये बयानों पर सवाल उठाते हुए आतंग वादी के हडाला था आप भी सुनिए उनकी ये टिप पड़ी ने राहुल गांदी की जो बात है उसे सराहा है और उनकी बात राहुल गांदी ने कही है आप ये देख लीजिये जो देश के दुश्मन जो बरूब गोली हर टाइम मारने की कोशिश करते हैं उड़ाने की कोशिश करते हैं जहाजों को ट्रेन को रोड को जब वो लोग रहूल गांदी की स्पोर्ट में आगे आप अंदाजा लाल गा लिजिए रहूल गांदी खुद देश के नंबर वन टेरिस्ट अगर किसी को मेरी ख्याल से किस पे अनाम होना चाहिए पकड ने आ रही हैं वहीं रवनेत सिंग बिटू के खिलाफ दिल्ली जैपूर हैदरबाद महराष्ट चंडीगर समयत अन्य शहरों में विरोध प्रदर्शन किये जा चुके हैं कॉंग्रेस निताओं और कारिकरताओं की मांग है कि रवनेत सिंग अपने बयान के लिए माफी मां उससे साफ जाहिर है कि उनकी मानसिक्ता अंसंतुलित हो गई है उन्हें मानसिक लाज की जरुवत है कॉंग्रेस नेता ने आगे कहा कि वो बार बार अपने कुछ नेताओं को खुश करने के लिए भाजबा की गलतियों जैसे महंगाई, ब्रश्टवचार, बेरोजगारी औ और पेपर लिग समय तरने जरूरी मामलों को डाइवर्ट करने के लिए इस तरह की बयान बाज़ी कर रहे हैं, यस सब के बाद रवनीत सिंग बिट्टू का भी बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस अपने पुराने धर्रे पर वापस आ गई है, ये भी सुनिये देखो खडगे सहाब, टेरिस्ट किसको कहा जाता है, जो टेरिस्ट की बात अंडोर्स करें, जो टेरिस्ट को परमोट करें, अब जब पन्नू और राहुल गांदी, मेरा मतलब टेरिस्ट कहने का ये है भी जब पन्नू और राहुल गांदी एक दूसरे की बात, एक दूसर कि वावा कर रहे हैं तो और क्या होगा और उसे कहा क्या कहा जाएगा ये बताओ भी राहूल जी पन्नू वाली बात बोल रहे हैं तो इसमें फर्क कहां रह जाता है खड़के सब ये बात पे आप अपनी स्टिपीक और कॉंग्रेस पार्टी स्पष्ट करें वहीं दिली ये आचिका में कहा गया है कि राहूल गानी के हलाव विटू के अपमान जुनक टिपडियों से व्यापक हिंसा और आशानती भड़कने की संभावना है